हेलो दोस्तो मैं हूँ प्रियंक शर्मा और मेरे चैनल पर आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक न्यू रेसिपी मेती का पराठा या मैं आपको बताने जा रही हूँ कुछ टेप्स जिससे हमारे पराठे बहुत ही टेस्टी और चटपटे बनेंगे और साथ ही हम बनाएंगे लैसून की चटनी और बूंदी का रायता जिससे हमारे पराठे हैं उनका टेस्ट और भी दुगना हो जाएगा और जो हम पराठे बनाने जा रहे हैं वो बहुत ही सॉफ्ट और लेयर पराठे बनेंगे तो आप देख सकते हैं इनकी लेयर भी मैं अलग करके दिखा रही हूँ यह देखिए तो आईए बनाते हैं मेति के पराठे यहां मैंने लिया है 250 ग्राम के आसपास हरी मेति इसके पत्तो को हम साफ करके अच्छे से दो या तीन बार धो लेंगे यहां मैंने लिये हैं बारी कटिवी हरी मेच और लैसोन इनका हम अच्छे से पेस्ट बना लेंगे अब हम तैयारी करते हैं मेति काटने की तो उसके लिए हम इस परकार से एक चाकू ले लेंगे और एक मुठी जितनी हरी मेति हमें लेनी है और इस तरह से चोपरिया किसी प्लेट में रखके इसको बारिक-बारिक काट लेंगे और इसी तरह से जितनी हमने मेति ली है उनको ह बारीक बारिक काट लेंगे, तो आप देख सकते हैं, जितनी मेती मैंने लीथी, उसको बारीक काट लिया है, अब इसे भी 2-3 बार दो लेंगे, ताकि जो इसमें रेत मिटी है, वो साफ हो जाए, अब हम तैयारी करते हैं आटा गूतने की तो उसके लिए मैंने या लिया है धाई कप गेहु का आटा उसे हम चलने से अच्छे से चान लेंगे आप यहां गेहु का आटा मोटा या पतला ले सकते हैं अब हम इसमें एड़ करेंगे बारिक कटी हुई मेथी मेथी को यहां हमें तीन से चार बार पानी से अच्छे से दोल लेना है ताकि इसमें रेत्य मिट्टी ना रहें अब हम इसमें आड़ करेंगे लेसून और हरी मिर्च का पेस्ट स्वादनुसार नमक आदा चमच जीरा फ्लेवर के लिए एक चमच दनिया पाउडर आदा चमच गरम मसाला आदा चमच लाल मिर्ची पाउडर क्योंकि हमने यहां हरी मिर्च भी यूज की है और इन सब को मिक्स कर लेंगे अभी हम इसमें पानी एड़ नहीं करना है एक बार हम इने सुखाई मिक्स करेंगे अब मैंने लिया है एक ग्लास पानी अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी एड़ करेंगे और इसे अच्छे से गूत लेंगे तो हमें जहां पानी की जुरूरत होगी तब ही हम इसमें पानी एड़ करेंगे हमें एकदम से इसमें पानी नहीं डालना है क्योंकि यह जो हमारा डोबनेगा वो एकदम पतला हो जाएगा और जो हमारा आटा गीला है उसे एक साइड में रखेंगे बाकी सुखे आटे को उसी तरह से पानी एड़ करके अच्छे से गूत लेंगे तो यह आटे को गूतने में हमें 3-4 मिनट लग जाएंगी यह हमारा आटे का डोबन चुका है लेकिन अभी हमें इसे थोड़ा सा सॉफ्ट बनाना है तो उसके लिए हम इसमें अच्छे से लोच लगाएंगे एक से दो मिनट लोच लगाने के बाद जो हमारा आटा है वो काफी सोफ्ट हो जाएगा और आटा फटा फटा नहीं रहेगा तो इस तरह से हम मेति के आटे का डो तयार कर लेंगे अब हम इसे 10 मिनट के लिए रख देंगे तब तक हम तयारी करते हैं चटनी बनाने की तो उसके लिए मैंने लिया है मिक्सिंग जार उसमें डालेंगे 6-8 लसून, 2 हरी मिर्च, धनिया पत्ती, 15-20 कड़ी पत्ते और 2 टमाटर बारिक कटे हुए अब हम इसमें एड़ करेंगे मसाले, एक चमच लाल मिर्ची पाउडर, स्वाद उनसार नमक, एक चमच धनिया पाउडर और इन सब कुक अच्छे से ग्रैंड कर लेंगे तो यह हमारी चटनी बनकर तयार है अब हम तयारी करते हैं रायता बनाने की, तो उसके लिए मैंने लिया है एक पैन, उसमें डालेंगे एक ग्लास पानी, पानी को बोईल होने देंगे अब हम इसमें डालेंगे एक कप रायता बुंदी, और यहां फ्लेम को हम बंद कर देंगे, और इनको पास से दस मिनट रख देंगे तो यहां मैंने लिया है 300 ग्राम के आसपास धही, धही को हम अच्छे से फेट लेंगे तब तक जो हमारी बुंदी है वो भी सेट हो जाएगी, अब हम इसमें डालेंगे मसाले, तो यहां मैंने लिया है रोस्टिर जीरा, इसको मैंने अच्छे से मेश कर लिया है, नमक, स्वाद अनुसार, एक प्याज, बारिक कटी हुई, और जो हमारी बुंदी है वो भी सेट करते हैं मेथी के पराठे बनाने की तो उसके लिए हम एक रोटी जितना डो अपने हाथ में लेंगे और उसकी लोई बना लेंगे और थोड़ा सा सूखा अटा उसमें लगाएंगे और इस परकार से उसको बेल लेंगे जैसे हम नॉर्मल रोटी बनाते हैं उसी तरह से हम ब लगाएंगे और इसको इस तरह से फोल्ड कर देंगे अब हम इस लेयर पर भी लगाएंगे और इनको भी अच्छे से फोल्ड करेंगे अब हम इस पर सुखाटा लगाएंगे और इसको पेल लेंगे तो यह हमारा ट्रेंगल शेप है और यह शेप बच्चों को बहुत ही पसंद आता है तो आप इस शेप में भी बना सकते हैं तो यह देखिए हमारा मेती का पराटा ट्रेंगल शेप में तयार है मैं आपको एक और शेप बना कर दिखा रही हूँ उसी तरह से हम एक रोटी जितना आठा लेंगे और सुखा आठा लगा लेंगे और उसको अच्छे से बेलना है जो हम यहां गी उस कर रहे हैं उससे जो हमारा प्राठा है उसमें बहुत अच्छी लेयर्स बनेंगी तो इसमें भी उसी तरह से हम की लगा लेंगे तो यह हमें पूरी रोटी पर इस तरह से लगा लेना है और उसे चारो तरफ से पकड़ कर इस तरह से फॉल्ड कर लेंगे और एक रोटी की तरह है फिर से हम इसे बेल लेंगे तो इससे हमारा गोल पराठा बनेगा लेकिन لेयर्स में बनेगा तो इसी तरह से आपको जो शेप पसंद हो आप उस शेप में मेती के पराठे बना सकते हैं तो आईए अब हम तयारी करते हैं पराठा सेखने की तो उसके लिए या मैंने लिया है एक तवा तवे को अच्छे से गरम होने देंगे और उस पर पराठा इस परकार से डाल देंगे अब पराठे को हमें नीचे से थोड़ी देर के लिए सीखने देना है अब हम इसे पलट कर देखेंगे तो आप देख सकते हैं नीचे से हमारा पराठा काफी अच्छे से सिख चुका है अब हम इस पर गी लगाएंगे तो आप देख सकते हैं जो हमारा पराठा है वो काफी अच्छे से फूलने लगा है इसका मतलब जो पराठे में लेयर्स होंगे वो बहुत ही अच्छी आएंगी अब हम इसे दूसी तरह से भी घी लगा लेंगे ताकि जो हमारा पराठा है वो दोनों तरफ से अच्छे से सिख जाए तो ये देखिए हमारा पराठा सिख चुका है या फ्लेम को हमें मीडियम हाई रखना है और मीडियम हाई फ्लेम पर हमारा पराठा बनकर तयार हो जाएगा यदि ये कहीं से कच्छा रहेगा तो उस जगह से हम इसे प्रेस कर लेंगे तो ये अच्छे से पक जाएगा तो देखिए दोस्तो हमारा पराठा बनकर तयार है अब हम इसे किसी प्लेट में निकाल लेंगे तो यहां मैं आपको और नजदिक से दिखा रही हूँ तो इस तरह से जब हम गी लगाएंगे तो हमारा जो पराठा है वो अच्छे से फूलने लगेगा तो यह देखिए गित्ते अच्छे से पराठा हमारा शिक चुका है इसी तरह से हमने जितने पराठे बनाए हैं उनको रेड़ी कर लेंगे तो देखिए दोस्तों मेति का पराठा बनकर तयार है तो देखिए काफी अच्छे से इसमें लेयर्स भी बन चुकी है हमने यहां कोई भी stuffing नहीं की है तो मेती के प्राठे में यही कास बात है हम इसमें stuffing भी नहीं करते और यह काफी अच्छे से layers में बनता है और देखी काफी soft और crunchy भी है और जितने tasty यह दिख रहे हैं उतने यह खाने में भी बहुत ही tasty है यह तो आपको तब ही पता चलेगा जब आप उनको इस तरह से बना कर खाएंगे गरम गरम पराठो को हम serve करेंगे टमाटर लेसुन की चटनी और बुंदी के रायते के साथ साथ ही हम इसके टेस्ट को बनाने के लिए इसमें हम serve करेंगे अचार तो इस तरह से हमारा पराठा बनकर एकदम रेडी है तो आप भी इसे एक बार जरूर ट्राइ करना और कमेंट सेक्शन में बताना कि ये पराठा कैसा बना है मेरी और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए थैंक यू